चलें जनाब, आपको मैं कुछ एग्जांपल्स दिखाता हूँ और रूल्स बताता हूँ और कुछ मेथड्स बताने वाला हूँ इस लेक्चर के अंदर कि किस तरीके से आप अंडर फिटिंग और ओवर फिटिंग दोनों को कंसेप्ट को अच्छे तरीके से इंप्रूव कर सकते हैं और आप अपनी goodness of fit of your model कैसे चेंज कर सकते हैं और कौन-कौन से ऐसे पैरामीटर्स हैं जो ओवर फिटिंग और अंडर फिटिंग दोनों के कंसेप्ट्स को बेस्ट फिट मॉडल की तरफ कन्वर्ट करते हैं। Let's jump into our coding notebook. मैं यहाँ पे जाता हूँ, डिस्क्रिप्शन में मैंने ऑलरेडी आपको लिंक दिया हुआ है अपनी नोटबुक का, so you don't need to worry about that कि ये नोटबुक कहाँ से मिलेगी और कैसे मिलेगी। सो यहाँ पे अगर आप जाएं और, अ, Deep Learning के अंदर मैंने नोटबुक नंबर यहाँ पे 20, इसके ऊपर पहले बात करते हैं। मैं इसको रन नहीं करूँगा, मैं सिर्फ आपको बताऊँगा कि इसके अंदर क्या-क्या हो रहा है। Overfitting versus under fitting, इन दोनों को हम देख रहे हैं। इस नोटबुक का नाम मैंने ये रखा है। And then we will set up a baseline model first. ठीक है, मैंने क्या किया, एमनिस्ट का डेटा सेट लिया। एमनिस्ट का डेटा जो हमारे पास आपको भी पता है एक ऐसा डेटा सेट है जो हैंड रिटन डिजिट्स का डेटा है, और मैंने ये लाइब्रेरीज को इंपोर्ट किया। सबसे पहले आपके पास टेंसरफ्लो है, एमनिस्ट के मैंने डेटा सेट टेंसरफ्लो से लोड किया, सिक्वेंशियल, डेंस, अर्ली स्टॉपिंग, ये सारा कुछ मैंने लोड कर लिया। ठीक है, और मैंने क्या किया, एक फंक्शन क्रिएट किया। यहाँ पे नोटबुक आपको मिल जाएगी, जस्ट टू टेल you कि मैंने फंक्शन क्रिएट किया जो ऑटोमेटिकली एक मॉडल बना देता है। मैं खुद से भी मॉडल बना सकता था, लेकिन मैंने फंक्शन क्रिएट करना अच्छा समझा। Why? Because we are going to use multiple variations of this model, और कभी मैं कोई टेक्निक यूज़ करूंगा अपने मॉडल की एक्यूरेसी को इंप्रूव करने के लिए, कभी कोई, कभी कोई, कभी कोई। ठीक है, तो इस वजह से ये हमने डेटा सेट लोड किया और इस डेटा सेट को मैंने नॉर्मलाइज नहीं किया। सबसे पहला मेथड था नॉर्मलाइज कर लें डेटा को, मैंने नहीं किया। मैं बेस मॉडल बना रहा हूँ जो एरर्स के साथ है और ये तस्वीरों के डेटा पे मैंने इसे रन किया। तो ये कंप्यूटर विजन की प्रॉब्लम है, मैंने ऑलरेडी इसको रन किया हुआ है। It took a lot of time for me, तो मैं ये नोटबुक एज it is आपको दे दूंगा ताकि आपको रन ना करना पड़े, आप इसको ऐसे ही देख लेंगे। तो ये मैंने रन किया, 10 ईपॉक्स मैंने रन किया, मुझे तकरीबन 1 मिनट 18 सेकंड लगे। और इसको रन करने के बाद मैंने क्या किया, अपने बेस मॉडल को हिस्ट्री बेस लाइन में सेव कर लिया। यानी कि हर ईपॉक की जितनी भी एक्यूरेसी है, कुछ भी चीज़ें हैं, वो सारी की सारी मैंने हिस्ट्री बेस लाइन में सेव कर ली इस मॉडल की। वैलिडेशन स्प्लिट मैंने 20% रख लिया, यानी कि 80% डेटा ट्रेनिंग के लिए इसमें से और 20% ज़्यादा, अ, डेटा जो है वैलिडेशन के लिए ऑटोमेटिकली यहाँ पे सेव हो गया। अब मैंने क्या किया, उसी डेटा को नॉर्मलाइज किया बाय डिवाइडिंग, डिवाइडिंग बाय 255। आपको पता है कि हमारे पास जो कलर्स की रेंज है वो 256 होती है, तो 0 से 255 जब हम देखते हैं तो वो 256 हमारे पास आते हैं। हर पिक्सल की वैल्यू को 0 से 1 के दरमियान रखने के लिए मैंने 255 पे डिवाइड किया, जो पिछले लेक्चर में बड़ी क्लियरली मैंने कन्वोल्यूशन न्यूरल नेटवर्क के अंदर आपको समझाया भी हुआ है। ठीक है, यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी। अब मैंने क्या किया, सेम वही चीज़ है, लेकिन मैंने मॉडल को नॉर्मलाइज डेटा पे बनाया, ठीक है। पहला मॉडल विदाउट नॉर्मलाइजेशन था, अब मेरा नॉर्मलाइज डेटा पे है, ठीक है। वही सारा कुछ है, कोई चेंज नहीं की, सिर्फ डेटा को नॉर्मलाइज किया है। और मैं आपको फ़र्क दिखाने वाला हूँ कि नॉर्मलाइजेशन के बगैर क्या होता है डेटा को और नॉर्मलाइज करके क्या फ़र्क पड़ता है। सेम वही चीज़ है, मैंने एट द एंड दोनों को यहाँ पे रन किया। रन करने के बाद आप ये फ़र्क ईजिली देख सकते हैं। ये जो ब्लू कलर की लाइन है ये विदाउट नॉर्मलाइजेशन है। आप देख लें कितनी ज़्यादा फ्लक्चुएशन है मेरे डेटा के अंदर एक्यूरेसी की। और आप अगर एक्यूरेसी को मद्देनज़र रखें तो आपका डेटा बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहा है ट्रेनिंग के दौरान, सॉरी वैलिडेशन की accuracy. This is not about training, validation के ऊपर आप देखें बड़ी फ्लक्चुएशन आ रही है। जब फ्लक्चुएशन आ रही होती है ना वैलिडेशन के ऊपर, इसका मतलब है कि आपका डेटा ट्रेनिंग पे अच्छा परफॉर्म कर रहा था लेकिन वैलिडेशन पे अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा। और इसकी मिसाल मैं आपको यहाँ पे भी दिखा देता हूँ। पिछले मॉडल में वैलिडेशन एक्यूरेसी जो हमारे पास आई थी दैट इज़ अराउंड 87, यहाँ पे चेक करें, और 87 ये एंड वाले ईपॉक की थी। तो आप अगर चेक करें तो कभी बढ़ रही है कभी कम हो रही है, कभी बढ़ रही है कभी कम हो रही है। जैसे मैंने नॉर्मलाइज किया, एक तो एक्यूरेसी मेरी 92 पे भी गई है, 91 पे भी, लेकिन 89 पे भी रही है। अगर आप गौर करें सिर्फ डेटा को नॉर्मलाइज करने से एक्यूरेसी कहाँ पे चली गई है हमारी, दोनों डिफरेंट मॉडल्स हैं। तो normalization of the data set can improve the accuracy of your model. आप चेक करें कि उससे कई गुना ज़्यादा एक्यूरेसी है, यहाँ पे 89% और यहाँ पे 92%, which is totally a big deal, ठीक है। अब मैंने क्या किया, मैंने ड्रॉप आउट लेयर ऐड कर दी। ड्रॉप आउट लेयर क्या है, ये वही चीज़ है जो रेगुलराइजेशन के लिए मैंने यूज़ करके आपको बताया था। ड्रॉप आउट लेयर क्या करती है बेसिकली 0.5, यानी कि जितना डेटा यहाँ पे पीछे मॉडल ने लर्न करके रेलू ने एट द एंड कोई आउटपुट दी थी ना, उसमें से मैंने उसको बोला है कि 0.5 उसमें से भूल जाओ, यानी कि एक लेयर मैंने लगा दी। उस एक लेयर के अंदर जितना भी डेटा आ रहा था मैंने कहा आधा भूलते जाओ आधा याद रखते जाओ, आधा भूलते जाओ आधा याद रखते जाओ। इससे क्या हुआ, overfitting कम हो गई। मैं इसको इंक्रीज भी कर सकता हूँ, इसको डिक्रीज भी कर सकता हूँ। तो ये ड्रॉप आउट लेयर क्या करती है बेसिकली, ये रेगुलराइज ही करती है चीज़ों को। आपका डेटा आधा जो है उसके आउटपुट्स को, वेट्स को चेंज कर देती है और लोअर वेट्स के अंदर कन्वर्ट कर देती है, ठीक है, क्योंकि आपके न्यूरल नेटवर्क के अंदर वेट्स एंड बाइसेस आगे मूव हो रही होती हैं। ये रेलू एक्टिवेशन फंक्शन ने जो भी आउटपुट दी वो यहाँ पे मैंने क्या किया, उसकी एक परसेंटेज मैंने ड्रॉप आउट कर दी। जैसे मैंने ड्रॉप आउट की, इसको मैंने मॉडल को नाम दे दिया विद ड्रॉप आउट। अब मैं तीनों को कंपेयर करके आपको दिखाता हूँ, आप देखिएगा कि ये चेक करें मेरे पास। मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ, नॉट लाइक दैट, यहाँ से इसको मैं जूम आउट करता हूँ, अब देखिएगा, अब यहाँ पे हमारे पास जो ब्लू वाला बेस लाइन है, ठीक है, नॉर्मलाइज्ड डेटा सेट जो हमारे पास है वो हमारे पास ऑरेंज लाइन है। जैसे मैंने ड्रॉप आउट लेयर ऐड की ना, आप देखें एक स्मूथनेस आ गई एक्यूरेसी के अंदर, यानी कि वैलिडेशन डेटा के ऊपर एक स्मूथनेस आ गई। अब वो रैंडम इफेक्ट्स नहीं आ रहे हमारे पास, सडन चेंजेस नहीं आ रही हमारे पास, एक स्मूथनेस आ गई। इसका मतलब है जब भी आप कॉन्वोल्यूशनल न्यूरल नेटवर्क या बड़े डेटा सेट पे काम कर रहे हों, always add a drop out layer inside. ठीक हो गया, आप देख रहे हैं ना चेंजेस कैसे आ रही हैं। ये बेसलाइन था विदाउट नॉर्मलाइजेशन, ये विद नॉर्मलाइजेशन ऑरेंज वाला, और ग्रीन वाला हमें बता रहा है विद ड्रॉप आउट लेयर। और एक्यूरेसी भी इंप्रूव की है, अगर आप गौर करें 91 पे डायरेक्ट चली गई है और ज़्यादातर ये 90 91 पे ही रही है, यानी कि हर ईपॉक ने हमें बताया है कि आपकी एक्यूरेसी अच्छी खासी है। ठीक है, अगर हम स्टार्ट में देखें, सबसे पहले हमारी एक्यूरेसी थी जनाब 87, 87 से हमने इंप्रूव की 89, फिर ड्रॉप आउट लेयर यूज़ की तो वैलिडेशन एक्यूरेसी हमारे पास 91 आ गई। और वैलिडेशन एक्यूरेसी ज़्यादा मैटर करती है ट्रेनिंग एक्यूरेसी से। ठीक है, ये बात याद रखिएगा, सही है। और अगर आपने यहाँ पे देखना है, ये ट्रेनिंग एक्यूरेसी है 0.87 या 87%, और ये है हमारी वैलिडेशन। और यहाँ पे हमारे पास ट्रेनिंग एक्यूरेसी 90 है और ये 89 है। आप देख रहे हैं ना ट्रेनिंग पे ज़्यादा काम कर रहे हैं, दैट शोज़ कि हमारे पास overfitting है। यहाँ पे ट्रेन पे बहुत अच्छा एक्यूरेटली, लेकिन टेस्टिंग पे कम accurate. So this is how you can actually choose कि आपने क्या करना है। दूसरा मेथड था ड्रॉप आउट लेयर को ऐड करना, और ये कुछ नहीं है, सिर्फ एक कमांड है जो आपने लगानी है बिफोर योर फाइनल आउटपुट। आपकी फाइनल आउटपुट से पहले पहले आपने ये कमांड लगानी है। अगर आप मल्टीपल हिडन लेयर्स यूज़ कर रहे हैं, मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन यूज़ कर रहे हैं, then you will add something in between those layers. ये वही चीज़ है यार कि मैंने हज़ार रुपये दिए हैं, वो कहते हैं कि चलो भूल जाना, सिर्फ 500 बताना। ये वही चीज़ है कि हज़ार डेटा को उसने रीड किया लेकिन कहा कि 500 बताना सिर्फ, राइट। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं। ये तीसरी चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ ड्रॉप आउट के बाद अर्ली स्टॉपिंग। इस पे हमने अच्छा खासा काम किया है कि अगर हम किसी एक को, एक ईपॉक को अर्ली स्टॉप करें तो उसका क्या इंपैक्ट होगा वो देखते हैं। अर्ली स्टॉपिंग के लिए आप बेसिकली अर्ली स्टॉपिंग का फंक्शन यूज़ करते हैं जो मैंने स्टार्ट में इंपोर्ट किया हुआ है, ये वाला, ये वाला आप कमेंट यू, अ, फंक्शन लाइब्रेरी का जो है वो यूज़ करते हैं टेंसरफ्लो के अंदर से। और अर्ली स्टॉपिंग के दौरान आप मॉडल को क्रिएट करके यहाँ पे पेशेंस बताते हैं। पेशेंस का मतलब ये है कि जब कॉन्टीन्यूसली तीन ईपॉक्स में कोई चेंज ना आई वहीं पे रोक दो, तो हमारी कंप्यूटेशन भी रुक जाएगी और हमारा काम भी ईजी हो जाएगा। और यहाँ पे आप चेक करें कि यहाँ से बाद कोई चेंजेस नहीं हो रही, और ये मैंने बेसिकली नॉर्मलाइज डेटा के ऊपर लगाया, मैं ड्रॉप आउट नहीं इसके अंदर ऐड की, जस्ट टू शो यू कि क्या इंपैक्ट है। ये जो रेड लाइन है ये नॉर्मलाइज डेटा पे है। आप देखें कि यहाँ पे तीन ईपॉक्स के अंदर कोई खासी चेंज नहीं है, कोई सिग्निफिकेंट चेंज नहीं है, इस वजह से वहीं पर रुक गया। तो we can actually train the same model with this thing. अगर मैं इसमें ड्रॉप आउट भी ऐड करूंगा तो ये और भी स्मूथ होके आपको नजर आएगी। फिर आगे चलते हैं रेगुलराइजेशन के ऊपर। अब एल वन और एल टू रेगुलराइजेशन क्या होती हैं, क्यों होती हैं, मैंने आपको पहले भी समझाया, अब दोबारा से बताता हूँ। L one and L two regularization are two common regularization techniques that can be used to reduce overfitting. ऐसी टेक्निक जो overfitting को रिड्यूस करने के लिए आप यूटिलाइज करते हैं उसको बोलते हैं रेगुलराइजेशन। दो किस्म की होती हैं, एल वन एंड एल टू। और न्यूरल नेटवर्क के अंदर जो ड्रॉप आउट की लेयर है वो भी एक रेगुलराइजेशन की टेक्निक है। सो हमारे पास टोटल तीन रेगुलराइजेशन की टेक्निक्स हो गई। अब देखते हैं जी, एल वन केरास के अंदर आप ऐसे लगा सकते हैं कि कर्नल रेगुलराइजर, रेगुलराइजर लगा दें और डॉट एल वन लगा के पॉइंट जीरो जीरो वन यानी कि जितनी परसेंटेज आप चाहते हैं उतनी आप उसको दे दें। एल टू भी ऐसे लगती है। And then L one changes the loss function by adding the sum of absolute weights to it, and L2 changes the loss function by adding the, by adding the, मैं दोबारा से बताता हूँ, स्क्रीन डिफरेंट शेयर हो गई थी। L one in Keras, L one क्या करती है, कर्नल रेगुलराइजेशन को यूज़ करती है, एल टू इस तरीके से यूज़ करती है। आपने सिर्फ रेगुलराइजर डॉट एल टू लगाना है या डॉट एल वन लगाना है, जो मैं आपको अगले, अ, कोड के अंदर भी बताने वाला हूँ। और यहाँ पे एल वन क्या करती है, L one makes, make zero sum of the weights. जितने भी वेट्स आ रहे हैं ना, मैंने आपको बोला था ना कि वो जो पैसे लिए हैं आपने, आप क्या करते हैं, हज़ार के बजाय कहते हैं यार यही बताना कि आठ सौ दिया है, ठीक है, बाकी तीन सौ तुम्हारे खर्च लो, ठीक है। और दूसरी चीज़ क्या है, दूसरी आपके पास है एल टू। एल टू क्या करती है, make the weights smaller. Smaller का मतलब ये है कि बिल्कुल छोटे वेट्स बता देती है कि मैंने तो इतने दिए नहीं, पचास रुपए दिए हैं, ठीक है। एक होता है कि तीन सौ को गायब कर देना, एक होता है कि पाँच सौ को पचास कहना, ठीक है। सो ये दो चीज़ें आप याद रखें कि इसमें वेट स्मॉल होते हैं, इसमें आपके पास वेट्स जो हैं वो ज़ीरो के इक्वल हो जाते हैं, ठीक है। जब एल वन करते हैं तो एक खासी परसेंटेज ऑफ द डेटा जो लर्न की होती है वो ज़ीरो के बराबर हो जाती है, उसके वेट्स, वेट्स और बाइसेज होती है ना न्यूरल नेटवर्क में अगर आपको याद हो, तो एल टू जो है वो हमारे वेट्स को स्मॉल कर देती है। लगाना कैसे है, आपने इस तरीके से इसको इंपोर्ट कर लेना, TensorFlow Keras dot regularizer L one and L two, और यहाँ पे आपने एक डेंस लेयर यानी कि ड्रॉप आउट से पहले आप इस तरीके से लगा सकते हैं एल वन रेगुलराइजेशन को, ठीक है। Kernel regularizer is equal to L one, और इसके अंदर आप इस तरीके से लगा दें, क्योंकि हमने डायरेक्टली एल वन इंपोर्ट कर लिया तो ये वाला फंक्शन यही है, कर्नल रेगुलराइजर से यहाँ से हमने एल वन, एल टू और L one underscore L two तीनों इंपोर्ट कर लिए। कभी-कभी आप सिंगल लगाते हैं, यानी कि एल वन या एल टू, और कभी-कभी आप दोनों को इकट्ठा लगाते हैं। So you can also add both of these kind of things. अब हम देखते हैं इन तीनों में क्या फ़र्क है as compare to our normal regularizer technique. मैंने इनको रन किया और रन करने के बाद मैंने प्लॉट बनाया जस्ट टू शो यू कि क्या फ़र्क है। अब यहाँ पे परेशान नहीं होना, मैं आपको बताता हूँ क्या सीन चल रहा है। हमारे पास नॉर्मलाइज्ड वैलिडेशन एक्यूरेसी ब्लू वाली है, यानी कि विदाउट एनी रेगुलराइजेशन। फिर ड्रॉप आउट वाली जो वैलिडेशन एक्यूरेसी है वो हमारे पास ये ऑरेंज वाली है, ठीक है। ऑरेंज वाली हमारे पास जो एक्यूरेसी है वैलिडेशन की, ये हमारे पास एक ड्रॉप आउट की लेयर की वजह से है। फिर हमारे पास L one regularization validation accuracy which is a green one. आप देखें कि रेगुलराइजेशन की हमें वैल्यूज चेंज करनी पड़ेंगी because it's actually not really smooth और still have random effect on, on the data set. Obviously जब हम ईपॉक्स ज़्यादा चलाएंगे तो ये हमें ईजिली नज़र आएंगी। फिर एल टू की देखें तो एल टू हमारे पास कैसे आ रही है, अगर गौर करें तो ये रेड वाली हमारे पास एल टू रेगुलराइजेशन है जिससे एक्यूरेसी ज़्यादा है as compare to L one, और with L one and L two दोनों के दरमियान में है। आप परेशान हो रहे हैं, आई कैन टोटली अंडरस्टैंड। इस वजह से मैं आपको सिर्फ रेगुलराइजेशन वाला तीन चीज़ों का यहाँ पे डिफरेंस दिखा देता हूँ। अगर आप यहाँ पे देखें with L one regularization validation accuracy is the blue one, L two के साथ आपकी जो है वो ऑरेंज है, और आपकी जो with L one and L two both है वो उसके दरमियान में आती है। सो इस केस के अंदर आपके पास जो बेस्ट यूज केस है वो है जनाब एल टू रेगुलराइजेशन की टेक्निक। एल टू रेगुलराइजेशन क्या करती है, वेट्स को स्मॉल कर देती है, एल वन उनको ज़ीरो ही कर देती है, यानी कि भूल ही जाते हैं वेट्स उन्हें। सो इस वजह से एल टू से अक्सर केसेस के अंदर ज़्यादा आपके पास एक्यूरेसी आती है। और इससे बचने के लिए अगर आप इकट्ठा L one and L two यानी कि ग्रीन वाली रेगुलराइजेशन टेक्निक यूज़ कर लें, that's much better than using either of them. मैं तो ये कहता होता हूँ कि तीनों ही यूज़ करें और जो मॉडल बेस्ट परफॉर्म करे उसको रख लें, but it, it comes under the fact कि आपको, आ, किस तरीके से overfitting को रिड्यूस करना है। बेसिकली ड्रॉप आउट लेयर ने बहुत अच्छा काम किया अगर आप गौर करें, लेकिन ड्रॉप आउट लेयर से भी अच्छा काम एल टू करेगी अगर आप ज़्यादा ईपॉक्स रन करेंगे। मैंने सिर्फ दस रन किए इस एग्जाम्पल के लिए, अगर आप सौ या पचास ईपॉक रन करते हैं तो आपको एक प्रॉपर ट्रेंड नज़र आता है to reduce the overfitting of the data set. फिर जी छठी टेक्निक है K fold cross validation. K fold cross validation TensorFlow के अंदर इंप्लीमेंटेड नहीं है, इसी वजह से हमने जो साइकिट लर्न के अंदर देखा था के फोल्ड क्रॉस वैलिडेशन की टेक्निक को, हम वैसे इसे यूज़ करते हैं। मैंने इसको रन किया है और ये कोड प्रॉपर आपको मैं दे दूंगा। के फोल्ड क्रॉस वैलिडेशन क्या होती है कि आप एक डेटा सेट को नंबर ऑफ फोल्ड्स के अंदर चेंज कर दें। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं पाँच फोल्ड्स बना रहा हूँ एक डेटा के, ठीक है।
और इन पांच फोल्ड्स को मैं शफल भी कर रहा हूँ, यानी कि एक डेटा जो मेरे पास अगर एक लाख इमेजेस है ना, तो मैं बीस बीस हज़ार के पांच फोल्ड बना लिए, बीस हज़ार एक, बीस हज़ार दो, तीन, चार, पाँच, पांच फोल्ड बना लिए। अब एक को एक दफ़ा मैं रखूँगा टेस्टिंग के लिए और चार को ट्रेनिंग के लिए, फिर मैं अगले को रखूँगा टेस्टिंग के लिए और बाकी चार को ट्रेनिंग के लिए। इसी तरह मैं पांच दफ़ा एक को छोड़ूंगा, चार को ट्रेनिंग के लिए रखूँगा और वो जो छोड़ा हुआ है वो टेस्टिंग के लिए रखूँगा। और इस तरीके से मैं मल्टीपल फोल्ड्स जो मेरे पांच फोल्ड बने हैं इनको आपस में कंपेयर करूँगा। कंपेयर करने के बाद इनकी मीन एक्यूरेसी जो मेरे पास होगी उसकी बेस पे मैं मॉडल को सिलेक्ट करूंगा कि कौन सा फोल्ड बेस्ट परफॉर्म करता है या टोटल फोल्ड्स की बेस पे हमारे पास मॉडल कैसे ट्रेन होता है। और के फोल्ड क्रॉस वैलिडेशन बेसिकली काम करती है to actually fit your model in a best possible way. और यहाँ पे मैंने वही काम किया, के फोल्ड क्रॉस वैलिडेशन लगाई है। कोड मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, you can understand that code easily, क्योंकि हम इस स्टेज पे हैं इस वक्त कि आप कोड खुद से देख पाएँ। अगर अभी भी आप कोड खुद से नहीं समझ पाते तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि बिल्कुल शुरू से स्टार्ट हो जाएं। डिस्क्रिप्शन के अंदर छः माह के कोर्स का लिंक है, सिरे से स्टार्ट हो, रोज़ाना की बेस पे दो दो तीन तीन चार चार घंटे पढ़ें एंड देन इस स्टेज पे आके आपको समझ आ जाएगी कि कोड क्या कहना चाह रहा है। ठीक है जी, ओके। तो यहाँ पे मैंने दस ईपॉक्स रन किए, आप चेक करें, एक दफ़ा रन हुए, ये दो दफ़ा रन हुए, ये तीन दफ़ा, चार दफ़ा, पाँच दफ़ा, पाँच दफ़ा रन हुए। And here you can see कि हर फोल्ड की हमारे पास वैलिडेशन एक्यूरेसी भी है और एवरेज एक्यूरेसी भी है, ठीक है। और यहाँ पे वैलिडेशन लॉस है और एवरेज लॉस भी है। तो अगर आप गौर करें, अक्सर फोल्ड के नंबर की बेस पे उनका लॉस है, ठीक है। फोल्ड वन का जो लॉस है वो मेरे पास पॉइंट फोर वन समथिंग है। जो मेरा दूसरा फोल्ड था उसका लॉस ज़्यादा है, तीसरे फोल्ड का उससे भी ज़्यादा है, चौथे का उससे भी ज़्यादा है, पांचवें फोल्ड का उससे भी ज़्यादा लॉस है। तो इसका मतलब है कि जो फोल्ड नंबर वन है वो बेस्ट परफॉर्म की है, ठीक है। अगर यहाँ पे बात करें एक्यूरेसी की, तो पहले फोल्ड की एक्यूरेसी ये है, दूसरे की ये है, तीसरे की ये है, चौथे की ये है और पांचवें की ये है, ठीक है। और अगर मैं अपने मॉडल की बात करूं, ये जो मॉडल मेरे पास ट्रेन हो के आया के फोल्ड क्रॉस वैलिडेशन के थ्रू, इसकी एवरेज होगा, यानी कि ये सारों की एवरेज हमारा लॉस है और यहाँ पे सारों की एवरेज हमारी एक्यूरेसी होगी फाइनल। तो यहाँ से तो overfitting का कॉन्सेप्ट ही जाता रहा ना। के फोल्ड क्रॉस वैलिडेशन ने तो ऐसा कमाल किया कि आपके पास सेंटर में एक्यूरेसी आ गई, यहाँ पे जो eighty nine point five, uh, eighty nine point five percent के करीब है या पॉइंट एट नाइन फाइव के करीब है, और यहाँ पे ये लॉस है which is also in points. So this is how you can use K fold cross validation. और इसको बारह मिनट लगे थे मेरी हैवी मशीन के ऊपर चलने के लिए।
And these steps can actually help you. तो हमारे पास इस कोड के अंदर पहले हमने डेटा को नॉर्मलाइज भी किया, के फोल्ड क्रॉस वैलिडेशन भी यूज़ किया, न्यूरल नेटवर्क भी चलाया और हमने मल्टीपल फोल्ड्स को चेक किया। This is how you can actually see कि आपके डेटा के अंदर overfitting या अंडरफिटिंग है या नहीं है। अगर है तो कैसे रिजॉल्व करना है, कौन-कौन सी टेक्निक्स हैं जो आपके पास हैं इसको रिजॉल्व करने के लिए, और उन टेक्निक्स को यूज़ करते हुए आप किस तरीके से अपने डेटा को इम्प्रूव कर सकते हैं। And here are those techniques again. आप डेटा को प्री प्रोसेस अच्छे तरीके से करें, अभी मैंने फीचर सिलेक्शन वगैरह नहीं की, एंड आप नॉर्मलाइज करें, ऑगमेंट करें, फिर आप लेयर्स को अच्छे से यूज़ करें, एक्टिवेशन फंक्शन रेलू को भी यूज़ करें, लीकी रेलू को भी यूज़ करें, पैरामीट्रिक रेलू फंक्शन को भी यूज़ करें। There are many different types of activation functions, उनको यूज़ करें। फिर रेगुलराइजेशन की टेक्निक जो बेस्ट परफॉर्म करती है उसको चूज़ करें। ऑप्टिमाइज़र एंड लर्निंग रेट मैंने यहाँ पे चेंज नहीं किया, you can also think about changing those. Adam optimizer की बजाय कोई और ऑप्टिमाइज़र यूज़ करके देखें कि एक्यूरेसी पे कोई फ़र्क पड़ता है कि नहीं। बैच साइज और ईपॉक्स को यूज़ करें डिफरेंट किस्म के, क्रॉस वैलिडेशन कर लें और हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग कर लें, यानी कि आप लेयर्स को चेंज करते जाएं और मॉडल को कम्प्लेक्स बनाते जाएं, आपकी overfitting रिड्यूस हो जाएगी। These techniques can help you to increase the accuracy of a model. ये सब कुछ बताने का मकसद क्या था, और आप में से काफ़ी लोग सोच रहे होंगे कि यार ये सब कुछ हमने अब क्यों पढ़ा है। रीज़न ये है कि हम पिछले कई दिनों से केगल के कंपटीशंस के ऊपर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, राइट। आपको पता होगा कि केगल के कंपटीशंस के ऊपर आप, आप में से काफ़ी लोग जो हैं वो मेरे साथ मिल के पार्टिसिपेट कर रहे हैं। उन केगल्स के कंपटीशन के ऊपर एक लीडर बोर्ड आता है। मैं अभी स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ दोबारा से, and then I will show you कि मेरा मुराद मेरी क्या है लीडर बोर्ड से, and how we can actually, uh, look into it, और कैसे हम किस लीडर बोर्ड की बेस पे अपनी एक्यूरेसी को क्यों हम, मैं कह रहा हूँ बार बार कि ये मैटर करती है। जस्ट वन सेकेंड, मैं स्क्रीन अपनी आपके सामने शेयर कर दूं एक दफ़ा, and then it would be easier for me. जनाब कैगल पे अगर आप जाएं, K A double G L E, तो कैगल के ऊपर हमने अच्छे खासे कंपटीशंस में पार्टिसिपेट किया था, ख़ासतौर पे बैंक चर्न के मॉडल के ऊपर और डिफरेंट अदर कंपटीशंस के ऊपर। मैं केगल के ऊपर अपना लॉगिन करता हूँ और यहाँ पे अब मैं आपको बताता हूँ कि ये सारी चीज़ें क्यों ज़रूरी थी। कंपटीशंस पे हम जाते हैं, आप में से काफ़ी लोगों ने भरपूर अंदाज के अंदर कंपटीशंस में पार्टिसिपेट किया है। I really appreciate your efforts. और यहाँ पे, यहाँ पे इन कंपटीशंस के अंदर एक्यूरेसी मैटर करती है। कैसे, मैं भी आपको बताता हूँ। मैं थोड़ी सी स्क्रीन को जूम आउट कर लूँ। यहाँ पे हमने एक कंपटीशंस में पार्टि-, कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया था जिनका नाम है बैंक चर्न।
बैंक चर्न डेटा सेट ये वाला, ठीक है। और ये कंपटीशन ये आते रहते हैं बाय द वे, ये बार बार आते रहते हैं, एपिसोड्स आती रहती हैं। यहाँ पे होता है लीडर बोर्ड, और अगर लीडर बोर्ड के ऊपर जाए ना तो आपके पास लीडर बोर्ड के अंदर डिफरेंट किस्म की एक्यूरेसीज जो हैं वो मैटर कर रही होती हैं। जैसे अभी इस वक्त लीडर बोर्ड के अंदर जो एक्यूरेसी है वो आपके पास यहाँ पे आ रही है पॉइंट एट सेवन, ठीक है। सो इस तरीके से यहाँ पे आपका लीडर बोर्ड डिसाइड करता है कि आप कौन-कौन इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है और ये किस तरीके से इस डेटा सेट के अंदर डिफरेंट पैरामीटर्स को ये यूज़ करते हैं। से फॉर एग्जांपल ये जो कंपटीशन आया है ये अभी पाँच फरवरी को दोबारा से लॉन्च हुआ है और इसके अंदर एक बंदे ने अपनी नोटबुक जो अपलोड भी कर दी और ये उसका स्कोर आया। These scores are either losses और एक्यूरेसी स्कोर और R O C U, R O C, A, A U R O C curve, ठीक है। सो इस तरह के मैट्रिक्स होते हैं। हमें ये एक्यूरेसी इंप्रूव करना इस वजह से ज़्यादा ज़रूरी होता है। मैं यहाँ पे आपको आ, ये वाला लीडर बोर्ड दिखाता हूँ, यहाँ पे चेक करें, ये चेक करें जनाब, तो यहाँ पे ये स्कोर आ रहा है point nine zero, point nine zero, point nine zero. ये जो एक्यूरेसी आप देखें पॉइंट्स के अंदर भी अच्छे खासे यहाँ पे फ़र्क पड़ रहा है। तो आप कैसे इंप्रूव कर सकते हैं बाय यूजिंग दीज टेक्निक्स जो मैंने अभी आपको बताई है, ठीक है। और डेटा आपके पास मौजूद है, आपसे रिक्वेस्ट ये है कि दोबारा से आप सबमिट करवाएं यहाँ पे और इस कंपटीशन के अंदर आप पार्टिसिपेट करें लेट सबमिशन करवा के, एंड लेट मी नो कि आपका रिजल्ट क्या आया। सेकेंडली <clears throat> अब हमारे पास यहाँ पे और भी डिफरेंट किस्म के कंपटीशंस मौजूद हैं, आप उनमें भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं and then you can actually win something. For example ये हाउस प्राइस प्रेडिक्शन का है, इसके अंदर काफ़ी लोगों ने पार्टिसिपेट किया है। इसके अंदर लीडर बोर्ड पे अगर आप जाएं तो आपका जो है यहाँ पे जो एरर्स हैं वो बिल्कुल ज़ीरो होगी, तो then you can actually go up in this. तो इस तरीके से आप अपने न्यूरल नेटवर्क को ट्रेन कर सकते हैं and that's how the accuracy और सम अदर पैरामीटर्स और matrix are important for you to win prizes on Kaggle competition या कम अज़ कम अपना पोर्टफोलियो बनाने के लिए। यहाँ तक के लिए इतना ही। होपफुली आपको overfitting, underfitting, goodness of fit और किस तरीके से मॉडल को फिटनेस की तरफ लेके जाते हैं, ये सारी चीज़ें समझ आ गई होगी, राइट जी। आगे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें, that helps us a lot, क्योंकि सारे के सारा कोर्स ये फ्री में है और ये फ्री कब तक रहेगा इसके बारे में मैंने आपको बता दिया हुआ है। So please do like our channel.